जैसे कि हम पूजा करते हैं, जैसे जो साकार कृष्ण हैं उनसे हम निराकार कृष्ण तक कैसे जा सकते हैं, मुझे ये जानना है।
साकार कृष्ण ऐसे हैं जैसे भगवत गीता की प्रति, निराकार कृष्ण ऐसे हैं जैसे भगवत गीता का ज्ञान। भगवत गीता की प्रति न रखी हो आपके सामने तो ज्ञान लेना मुश्किल हो जाएगा ना। भगवत गीता की वो जो प्रति है वो साकार है, सगुण है, है ना? और जो उसका मर्म है, उसके भीतर जो बोध है, वो निराकार है, निर्गुण है। लेकिन बड़ा मुश्किल होगा अगर आपके सामने वो कागज की वो प्रति न रखी हो। ठीक उसी तरीके से जैसे कागज की प्रति की महत्ता है, उसी तरह से पत्थर की मूर्ति की महत्ता है। प्रति की जो महत्ता है वही प्रतिमा की है।
जी।
लेकिन अगर कोई कागज पर ही अटक कर रह जाए, जैसा बहुत लोग करते हैं, उनके घर में कागज की गीता होती है लेकिन गीता का ज्ञान उन्होंने बिल्कुल भी गहा नहीं होता। होता है ना, घर में गीता रखी है, कभी पढ़ी नहीं, पढ़ी भी तो गुनी नहीं। उसी तरीके से अगर प्रतिमा आपको अप्रतिम तक नहीं ले जा पाई, मूर्ति आपको अमूर्त तक नहीं ले जा पाई, तो व्यर्थ हो जाएगी। जैसे गीता रखना काफी नहीं है, गीता के मर्म को ग्रहण करना आवश्यक है, वैसे ही साकार कृष्ण की प्रतिमा को पूजना काफी नहीं है, कृष्णत्व के मर्म को ग्रहण करना आवश्यक है। मूर्ति पूजा में हम्म यही दोष रह जाता है। मूर्ति को अमूर्त तक पहुंचने का माध्यम होना चाहिए, लेकिन बहुत लोग सोचते हैं कि मूर्ति पूजा पर्याप्त है, वो बेकार की बात है।
जैसे कि हमारी मम्मी जी बोलती हैं कि पूजा करो बेटा, सुबह भोग लगाओ ठाकुर जी को, तो वो सब करने से मन को शांति तो मिलती है लेकिन सुकून नहीं मिलता। जैसे कि अब प्रभु जी थे, उनके मैं प्रवचन सुन रही थी, तो उनकी एक बात मुझे याद है, उन्होंने बोला था कि जब आप मतलब कृष्णा को जान जाओगे तो वो आपको इतने क्लियर दिखाई देंगे जैसे कोई वस्तु आपको दिखाई दे रही है। मतलब वो इतने इतने क्लियर हैं कि
सब दिखाई देना बंद हो जाता है। ये सब जो हमने करा है, ये गीता के साथ, कृष्ण के सबके साथ हमने अन्याय करा है। वो दिखाई देने लग जाएंगे,
तो ये।
वो वो हैं जिन तक आंख क्या कोई इंद्रिय नहीं पहुंच सकती, वो आपको वस्तु की तरह कहां से दिखाई देने लग जाएंगे भाई? हर वस्तु सीमित होती है, वो आपको दिखने कहां से लग जाएंगे? ये सब जो हमने रूमानी कथा वाचन करा है कृष्ण के नाम पर, ये बड़ा खतरनाक रहा है। इसने हमसे गीता को छीन लिया। कृष्ण की हमने जो अलौकिक छवि बना दी, उस छवि के कारण गीता हमसे छिन गई। हमें समझ में ही नहीं आता। कृष्ण को भी हमने एक पर्सनालिटी बना दिया, व्यक्तित्व। अब क्या बचा? अब क्या बचा? सब बर्बाद कर दिया ना। देखो, सगुण की पूजा करने का जो आग्रह रहा है ना, यही सनातन धर्म की ताकत भी रहा है और बड़े से बड़ा दोष भी। ताकत इसलिए रहा है क्योंकि इसने सनातनियों को बड़ा उदार बना दिया। सगुण की पूजा माने प्रकृति की पूजा, माने जो कुछ भी गुण युक्त है चारों तरफ उसकी पूजा करनी है, नदी, पत्थर, पहाड़। तो हिंदू मन बड़ा उदार हो गया, सहिष्णु हो गया, वो ले लेता है, कहता है सब कुछ वही तो है, तो क्या विरोध करें। तो बहुत ना विरोध करता है ना क्रांति करता है, जैसा चल रहा है चलने देता है। तो इस मामले में तो जो सगुण की पूजा है वो ताकत रही है, लेकिन वही कमजोरी भी रही है क्योंकि उसके कारण जो सनातनी मन है वो कभी असली चीज की ओर आसानी से नहीं जा पाया। असली चीज तो निर्गुण ही है ना। यही वजह है कि फिर जो सनातन धारा है उससे पहले जैन धारा को, फिर बौद्ध धारा को, फिर सिख धारा को उभरना पड़ा। और इन तीनों में ही खास बात यह थी कि इन्होंने सगुण से वास्ता नहीं रखा, हम्म? क्योंकि सगुण को पकड़ पकड़ के आप निर्गुण से ही दूर हुए जा रहे हो, तो ऐसे सगुण का क्या लाभ? और सगुण का बहुत लाभ है अगर सगुण ही आपको निर्गुण तक ले जा सके। मूर्ति बहुत अच्छी है अगर मूर्ति के माध्यम से आप ब्रह्म तक जा सको। और मूर्ति पूजा का उद्देश्य भी यही था कि मूर्ति आपको कुछ आगे का याद दिला दे। लेकिन माया ऐसी है ना, हमारा मन ऐसा मूर्ख होता है ना कि हम उद्देश्य भूल गए। हम्म?
मन तो ऐसा मूर्ख होता है कि बौद्ध धर्म निकला और फिर बौद्धों ने बुद्ध की मूर्तियां बना डाली, और बौद्ध धर्म निकला था सनातन धारा से ताकि जितने दोष थे सनातनियों के उन दोषों को हटा करके एक साफ नई धारा की रचना की जा सके। वह साफ नई धारा क्या होगी, वहां भी तमाम तरह के दोष आ गए। सिख धारा निकली, गुरुओं ने कभी जात पात ऊंच नीच की बात नहीं करी, पर वहां भी जात पात ऊंच नीच आ गई। मन बड़ा कपटी होता है, शास्त्र कुछ सिखाए, गुरु कुछ सिखाए, मन सब मटियामेट कर देता है। लेकिन इन सब चीजों से तो बहुत बच कर रहो। देखो, तीन हैं हमारे पास नाम जो सनातन धर्म के स्तंभ हैं, राम, कृष्ण और शिव। ठीक, राम के साथ योग वासिष्ठ जुड़ा हुआ है, कृष्ण के साथ श्रीमद् भगवद गीता, और शिव के साथ अनेकानेक ग्रंथ हैं जो बहुत प्रचलित नहीं हैं। अवधूत गीता है जैसे, शिव गीता है। इन सब में सबसे जो प्रचलित है वो कृष्ण की गीता है, ठीक है ना। अब अगर आपने कृष्ण की गीता को खो दिया तो आपने बहुत कुछ खो दिया। सनातन धर्म के जो तीन स्तंभ हैं उनमें से जो आपको ज्ञान देता है वास्तव में, जिसका ज्ञान प्रचलित है जनमानस में, वो एक ही है। कौन सा? कृष्ण का स्तंभ। क्योंकि योग वासिष्ठ जनमानस में प्रचलित नहीं है। उसी तरीके से शिव से संबंधित ज्यादातर जो अद्वैत मूलक ग्रंथ हैं वो भी जनमानस में प्रचलित नहीं है, पर गीता प्रचलित है। गीताकार को लेकर के कहानियां मत चलाइए।
और गीताकार को लेकर हमने, कृष्ण को लेकर के हमने जितनी कहानियां बना दी हैं वो बहुत खतरनाक हैं। उनके कारण हम गीता से हाथ धोते जा रहे हैं। लोगों को बहुत रस आ गया है बस कृष्ण के नाम पर नाचने में। और ये व्याधि खास तौर पर ये जो पूरा क्षेत्र है, मथुरा, वृंदावन, यहाँ बहुत फैली हुई है। वहां से पूरे देश में वहां गीता का कम महत्व है और कृष्ण को लेकर के बाकी सब जितने किस्से हैं वो ज्यादा चलते हैं। समझ रहे हो? फिर प्रभु ने ऐसा कहा, फिर प्रभु ने फलाने गोपी के चरणों को ऐसे स्पर्श करा, फिर प्रभु राधा रानी के साथ फलाने झूले पर बैठ गए, फलाने बाग में आते हैं रात में, अभी भी कोई जाके वहां देखेगा तो अंधा हो जाएगा। ये क्या कर रहे हो? ये अध्यात्म है क्या है ये? और इसको भक्ति बोलते हो? फिर इसीलिए तो भक्त शब्द अब एक मजाक बनकर रह गया ना। अब एक समस्या है बड़ी। समस्या ये है कि राम के चरित्र के साथ हमारे पास मोटा मोटा जो ग्रंथ उपलब्ध है वो बहुत रसीला नहीं है, वो त्रासद है, उसमें गंभीरता का भाव है। मैं रामचरितमानस की बात कर रहा हूं। आप वहां रस बहुत नहीं पाओगे, वहां पर वियोग है, वहां कष्ट है, वहां त्याग है। तो इसीलिए रामचरितमानस को लेकर के लोग इतने उत्कंठित होते नहीं, क्योंकि वहां तो आप न भी चाहो तो आपको इस बात को देखना पड़ेगा कि राम ने त्याग करा, और त्याग कौन करना चाहता है आज के समय में? और मर्यादा का पालन करा, और मर्यादा का आज कौन पालन करना चाहता है? तो जनमानस में प्रचलित क्या होता जा रहा है? भागवत पुराण। अब भागवत पुराण जैसी कोई चीज न राम के लिए मौजूद है न शिव के लिए मौजूद है, पर कृष्ण के लिए मौजूद है। और भागवत पुराण में बहुत ऐसी कहानियां हैं जिसमें आपको विवेक बुद्धि का कोई प्रयोग करना नहीं पड़ता और आप उनको लेकर के खूब रसपान कर सकते हैं, और लोग करते हैं और कथावाचक कराते हैं।
तो बोलते ही कथामृत। मैं नहीं देखता कि गीता कथामृत कहीं चल रहा हो या गीता यज्ञ कहीं चल रहा हो, पर हर गली मोहल्ले में भागवत की कथाओं का कथामृत चल रहा होता है और वहां जो रस सुधा बरसती है पूछिए मत। सबसे ज्यादा एक चीज को लेकर के फिर फलानी गोपी को क्या बोला, और महिलाएं नाच रही हैं। इस सबसे मुझे आपत्ति बसी है कि ये करके आप गीता से दूर हो जाते हो। आपके लिए कृष्ण का अर्थ फिर गीताकार नहीं रह जाता। आपके लिए कृष्ण आपके कान्हा और वो लड्डू गोपाल और ये सब बन जाते हैं। एक बार आपने कृष्ण को माखन चोरी बना दिया और उसके बाद आप कैसे उनको गीताकार की तरह देख पाओगे? नहीं देख पाते लोग। और इसमें उनको सुविधा भी खूब रहती है, क्योंकि गीता को पढ़ना खतरे की बात है ना। वहां आपके भ्रम टूटते हैं, अहंकार टूटता है। और ये सब करोगे फिर माखन लेकर भागे, फिर फलाने ग्वाल से क्या कहा, फिर ये हुआ, फिर फलानी गैया आ गई, फिर ऐसा वैसा, वो सब में बड़ा आनंद आता है। कोई बुद्धि नहीं लगानी पड़ती, कोई सीख भी विशेष नहीं है, नाचने गाने को भी मिल जाता है, पूरी सुविधा है। भागवत पुराण की कथाओं में भी सार है, पर वो सार तब समझ में आएगा जब पहले गीता समझ में आएगी। गीता पहले आती है, पुराण बाद में आता है। गीता के कृष्ण को यदि आप जान गए हैं तो भागवत के कृष्ण को फिर आप समझ जाएंगे। पर अगर आपने सिर्फ भागवत के कृष्ण को जाना है तो गीता के कृष्ण से शायद आप और दूर हो जाएंगे।